हेलो फ्रैंज और दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे चैनल में और आएए आज आपको दिखाते हैं कि अमेरिका में किस तरीके से जो है घर के आसपास घास होती है उसकी किस तरीके से कटाई की जाती है सफाई की जाती है तो यहाँ पे दोस्तों आपको कहीं भ किनारे हो चाहिए आपके अपार्टमेंट के आसपास हो चाहिए आपके घर के आसपास हो तो जहां पर भी आपका गार्डन है लॉन है आपको हर जगा इस तरीके की घास बीच भी मिली तो आप देख सकते हैं यह चोटा सा ट्रक्टर है यह अपार्टमेंट है जहां पर मैं आ वहाँ पर गास की किस तरीके से कटाई कर रहा है तो यह देखिए छोटा सा टैक्टर है और इसमें नीचे जो है यह ब्लेड लगावा है और इस तरीके से यह गास को जो है इक्तम बराबर लॉन को काट रहा है और और भी कही तरीकी की मशीने आती हैं जिस तरह से एक इट्रेक्टर है इस तरह से और भी मशीने आती है जिस से यहाँ पर गास की जो है सफाई करते हैं तो यह जो भी यहाँ पर इस तरीकी की घास होती है उसकी सफाई जो है यह regular basis पर करते रहते हैं और यह ध्यान रखते हैं कि उसकी जो लंबाई है वो ज्यादा ना हो जाए तो उससे पहले यह उसकी कटाई कर लेते हैं इस तरीके से इसकी कटाई हो रही है और जहां जहां पर जो है ये चोटा सा ये ट्रेक्टर फाम नहीं पाता है इसको घ्रास को काटने के लिए वहां पर एक हात वाली मशीन है वह में भी आपको आगे इस वीडियो में दिखाऊंगा को उस हाथ वाली मशीन से एक दूसरा आदमी जो है जमीन से और जितनी भी घास है उसको बराबर एक्दम एक लेवल में काट रहा है और जो अच्छीवी घास है वो यहीं पर बिगर जा रही है, इसी लाउन में और वो एक प्रकार से खाट कभी काम करती है इस देखिए, और जो कटीवी घास से बहार गिर रही है वो नी लॉन पर विघर जा रही है और एक प्रकार से वो खाद़द का भी काम कर रही है और आप देखे यह जो यहां पर लॉन है कितना साफ सुथ्रा है आपको यहां पर कोई फालतु की कोई गंदगी यहाँ पर नहीं देखेगी पनी है, पेपर है या बाखी कोई चीज हाँ, पेड़ के जो पत्ते हैं जड़े में वो भले ही आपको यहाँ पर देख सकते हैं और इसकी भी यह जो है सफाय करते हैं, उसको भी साथ कर देखें ताम तू कि और देखे किस तरीके से ट्रेक्टर को घुमा घुमा के जगा जगा पे जाके और पुरी घास को एक पराबर लिबल में ज़ो है इसको काट रहा है और जहाँ जहाँ पर यह ट्रेक्टर नहीं पहुँच पाता है वहाँ पर हाथ की एक मशीन है वो भी ऑटमेटिक होती है उसके थूरू कटाई होती है और यह देखे यह वो मशीन है इस पर मोटर लगी है सामने चार तार लगें इस पर और इस तरीके से मोटर घूमती है और तार के थूँ जो है कोने कोने जहां पर टक्टर नहीं पहुच पा रहा था इस मशीन के थूँ जो है गास की कटाई हो रही है तो रेगलर बेसेस पर ये लोग जो है अपार्टमेंट की जो सोसाइटी है वो इसका ध्यान रखती है और टाइम टू टाइम जो है गास की गटाई करवाती रहती है तो दोस्ता उमेद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा प्लीस कमेंट करके बताईए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और अपने अगले वीडियो में मैं आपको कुछ और भी जानकारी देता रहूँगा तो प्लीस सब्सक्राइब मैं चैनल, कमेंट, शेयर, लाइक and don't forget to hit the bell icon so thanks for watching, thank you so much